Okay, very good. So now we discuss the Newton second law in terms of momentum. ठीक है, क्या इसका लॉ है ये पहले समझते हैं। द, कहता है the rate of change of Momentum, यानी कि Momentum किसी बॉडी का हम चेंज कर देंगे, यानी इसका पहले Momentum था, इनिशियल वेलोसिटी u था, तो इसका Momentum था mu, इसका Momentum, इसका वेलोसिटी फाइनल हो गया v, तो इसका Momentum हो गया mv। ठीक है, तो Momentum तो चेंज अपने से नहीं होगा, तो कैसे चेंज होगा?
M P
The rate of change of Momentum of an object is equal to the net force applied on the object. ठीक है, यानी कहने का मतलब यह है कि किसी बॉडी में हम Force लगाते हैं, किसी बॉडी में हम Force लगाते हैं तो उस बॉडी का Momentum क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। उसका बॉडी का Momentum क्या होता है, चेंज होता है। यानी कि अगर Momentum चेंज करने के बाद उसका रेट निकालेंगे, यानी Momentum चेंज करेंगे उसको टाइम से डिवाइड कर देंगे, तो हमें किसका Force, किसका वैल्यू मिल जाएगा, Force, Force का।
चेंज हो जाता है। Momentum का।
ठीक है, Momentum चेंज का वैल्यू निकालेंगे, उसको टाइम से डिवाइड करेंगे तो किसका वैल्यू मिलेगा,
Force का।
Force का। ठीक है, चलिए अब समझिए इस क्वेश्चन को कैसे कर-, किए हैं, सॉल्व कैसे करते हैं, कैसे प्रूफ करेंगे। देखिए इसका Momentum था P का m into u, u is the initial velocity, u is the initial velocity.
Initial velocity.
ठीक है, सपोज कोई Force लगा, कोई Force लगा, अब इसका वेलोसिटी हो गया v, इसका वेलोसिटी क्या हो गया v, तो अब इसका Momentum क्या हो गया m into v, m, m भी हो गया।
P M V
ठीक है, अब देखो Momentum चेंज कर निकालना चाहेंगे तो चेंज इन Momentum क्या होता है, P two minus P one, P two minus P one हुआ, हुआ ना, तो P two minus P one को लिख सकते हैं M V minus M U, लिख सकते हैं ना।
P one. Yes sir.
M दोनों में कॉमन है तो एम कॉमन ले लिए, इसको ले लिए V minus U, V minus U, यानी यहाँ से आ गया चेंज इन Momentum.
U U
डेल्टा का मतलब होता है चेंज, पी का मतलब Momentum, डेल्टा पी का मतलब हो गया एम वी माइनस यू। ठीक है, अब ये कह रहा है the rate of change of Momentum, इस Momentum का क्या निकालना है, the rate, तो Momentum को क्या करेंगे, टाइम से डिवाइड कर देंगे, करें टाइम से डिवाइड।
yes sir.
ठीक है, तो Momentum को जब टाइम से डिवाइड कर दिए तो ये बन गया एम वी माइनस यू को लिख सकते हैं delta V, change in velocity लिख सकते हैं ना, एक्सेलरेशन is equal to होता है ना v minus u upon t, या फिर लिख सकते हैं डेल्टा we अपॉन टी या डेल्टा टी लिखते हैं ना।
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, तो v minus u को लिखें डेल्टा v और ये होगा delta t, delta v and delta t, delta v and delta t is called acceleration, yes और नो?
Yes sir.
और मास इनटू एक्सेलरेशन क्या होता है,
Force.
Force. प्रूफ हो गया।
बोलिए, आया समझ में?
Yes sir.
चलो इसको नोट कर लो।